ऐसे हर एक पति की चाहत होती है कि अगर उसकी पत्नी गलत लाइन के अंदर है तो वो उस पत्नी से डाइवोर्स भी लेना चाहेगा और दूसरा उस पत्नी को मेंटेनेंस भी नहीं देना चाहेगा। तो ऐसे जजमेंट की रिक्वायरमेंट हमेशा रहती रहती है। कई पतियों की ये डिमांड रहती है कि सर हमें ऐसा कोई जजमेंट बताइए, हमारी पत्नी है जो गलत लाइन के अंदर है या फिर वो गलत है, उससे हमें डाइवोर्स भी लेना है और उससे हमें मेंटेनेंस भी नहीं देना है। तो ऐसा ही मैं बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ, जिससे आपको दो महत्वपूर्ण फायदे ये मिलने वाले हैं कि आपको तलाक यानी कि डाइवोर्स भी मिलेगा और दूसरा उस पत्नी को मेंटेनेंस भी नहीं देना पड़ेगा। तो इस वीडियो को आप अभी से लाइक कर दीजिए, वीडियो को देखने के बाद में आपको शेयर भी करना है। आपके इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Advocate Jitendra और आज के वीडियो में यही क्लियर करने वाला हूं। तो ऐसी स्थिति में उस पत्नी से तलाक कैसे ले और उस पत्नी को मेंटेनेंस देने से कैसे बचे। तो ये मामला इस तरीके से है, इसके अंदर ये होता है कि पत्नी पति को छोड़ के अलग हो जाती है और पति के ऊपर एक मेंटेनेंस का केस करती है, जिसके अंदर पति के ऊपर मेंटेनेंस है जो लग जाता है। अब इसकी रिवीजन के लिए जब डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाया जाता है तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के द्वारा उस मेंटेनेंस को डबल कर दिया जाता है, पति के ऊपर एक डबल मेंटेनेंस है जो लगा दिया जाता है। अब दूसरी साइड में पति के द्वारा एक डाइवोर्स का केस भी चलता रहता है। डाइवोर्स का केस है पति के द्वारा डाला हुआ होता है एडल्ट्री ग्राउंड के आधार पे, तो उसके अंदर पति का डाइवोर्स हो जाता है। एडल्ट्री बेस पे पति को एक डाइवोर्स की डिग्री है जो मिल जाती है। अब पति क्या करता है कि वो जो मेंटेनेंस का केस चला हुआ होता है उसके अंदर सीआरपीसी 125 के सब क्लोज 4 5 सीआरपीसी 127 का एक आवेदन लगाता है। उसके साथ में वो डाइवोर्स की डिग्री लगाता है, जिसके अंदर उसे डाइवोर्स मिला है एडल्ट्री ग्राउंड के आधार पे। तो वहाँ पे वो क्लियर करता है उन सेक्शन के आधार पे, उस डाइवोर्स की डिग्री के आधार पे कि अगर पत्नी एडल्ट्री के अंदर है तो उसका मेंटेनेंस नहीं बनता है। तो यहाँ पे इन सभी को दिखाते हुए भी पति को फायदा नहीं मिलता है, पति की जो एप्लीकेशन है उसको खारिज कोर्ट के द्वारा कर दिया जाता है। अब पति के द्वारा इसकी रिवीजन के लिए हाई कोर्ट जाया जाता है और हाई कोर्ट के द्वारा जब मामले को गहराई से देखा जाता है तो ये पाया जाता है कि अगर पत्नी बिल्कुल एडल्ट्री के अंदर है इन सेक्शन के अकॉर्डिंग तो उसका मेंटेनेंस नहीं बनता है। यहाँ पे पति ने ये साबित भी कर दिया है डाइवोर्स लेके कि उसकी पत्नी है जो एडल्ट्री के अंदर है तो उस पत्नी का मेंटेनेंस है जो नहीं बनेगा। तो इस आधार से पत्नी का मेंटेनेंस है जो शून्य कर दिया जाता है, पत्नी को इस आधार से मेंटेनेंस है जो नहीं मिलता है। तो ये यहाँ पे आपको फायदे समझ में आ गए होंगे कि अगर ये सबूत है, ये ग्राउंड है जो एडल्ट्री का है, अगर पत्नी एडल्ट्री के अंदर है तो उस पत्नी का मेंटेनेंस है जो नहीं बनता है। दूसरा, उसी ग्राउंड से पति को डाइवोर्स भी मिलता है, यानी कि तलाक भी मिलता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण जजमेंट है, इसका लिंक है जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यहाँ पे आप क्लिक करके इसको अच्छी तरह से रीड कर सकते हैं, जान सकते हैं कि मामला क्या है। अगर आपके मामले से मिलता हुआ है तो इस जजमेंट को यूज करके फ़ायदा भी उठा सकते हैं। तो फिर आगे मिलेंगे आपसे नए वीडियो नए टॉपिक के साथ में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।